नमस्कार, ओम शांति। Kavi Aur Uski Kriti में मित्रों आपका स्वागत है। हम अपनी Kavi Uski Kriti के प्रोग्राम में हर बार एक नया कवि लेके आते हैं और मुझे उम्मीद है कि आप वो कविताएँ सुनते हैं और कुछ कविताएँ ऐसी होती हैं जो आपके जीवन में संदेश लेके आती हैं, कुछ उमंग उत्साह भी लेकर आती हैं, कुछ जीवन में सीखने के लिए भी लेकर आती हैं। जहाँ तक है कवि अपनी जीवन शैली पूरी उन कविताओं में ही डाल देता है, कहाँ कहाँ से सीख कर वो लेकर आते हैं, ये उनके बारे में हम जैसे लोग सोचें बहुत कम है और उसकी जो उमंग उल्लास है उन कविताओं में लिखना, वो भी सोचना बहुत कम, मैं समझती हूँ कि कम ही है, क्योंकि उनके जीवन के बारे में किसी आम जीवन के जीवन के बारे में तुलना करें वो हमसे हो नहीं सकता। क्या-क्या कवि अपनी उन कविताओं में लिखता है, हम कैसे वो सोचें, यह भी हमारे जीवन में सोचने के लिए बहुत समय होना चाहिए। वो तो चलते फिरते उठते बैठते और कविताओं के बारे में ही सोचते रहते हैं। साथ ही साथ कुछ ऐसी चीज़ें भी, कुछ कवि ऐसे होते हैं जो बहुत सारी चीज़ें लिखते हैं। आज हमारे इस कार्यक्रम में एक नए कवि मेहमान पधारे हुए हैं जिनका नाम है यशपाल और वो हैं पंजाब पठानकोट से, जिनका जन्म 12/8/1948 में हुआ था। उन्होंने अपनी कविताओं के बारे में बहुत कुछ लिखा है, साथ ही साथ उपन्यास भी लिखे हुए हैं। कविता के साथ साथ और चिराग, मेन बात है चिराग की, जिसकी पहचान आज ही हम वो शुरू करेंगे, जिसका नाम है चिराग। उनकी कुछ कविताओं के साथ साथ उनकी किताबों का भी उल्लेख किया हुआ है। उनको पुरस्कार मिला है 2014 में, राष्ट्रीय पुरस्कार के द्वारा वो सम्मानित किए गए हैं। आज हम कविताओं में से लेने वाले हैं उनकी एक किताब चिराग। चिराग में उन्होंने क्या-क्या लिखा है ये हम उन्हीं से ही जानेंगे और उनके जीवन की आज तक की जो भी यात्रा है बीच-बीच में हम उनसे वो भी जानने की कोशिश करेंगे। मैं आपका और आप मेरे मेहमान का स्वागत करते हैं। आइए बात करते हैं यशपाल जी से। यशपाल जी, आपका हमारे इस कार्यक्रम में बहुत-बहुत स्वागत है।
धन्यवाद।
आपकी हमने कविताएँ पढ़ी भी, साथ ही साथ आपने जो उपन्यास भी लिखे हुए हैं, लेकिन मैं आपसे जानना चाहूँगी कि आपकी एक जो किताब है चिराग, इसके बारे में आप क्या कहना चाहेंगे?
जी। हम्म। देखिए, चिराग।
दीपावली के ऊपर या शुभ अवसर जो आते हैं, उनके ऊपर हम चिराग जलाते हैं।
जी। हम्म।
चिराग को हम दीवा नहीं कहते। चिराग एक ऐसी चीज़ है जिसके जिसमें चार बत्तियाँ जलती हैं।
हम्म हम्म।
तो चार बत्तियों का मतलब ये होता है कि ज्ञान का यो ज्ञान जो है वो चारों तरफा फैले, चारों दिशाओं में ज्ञान फैले और उससे जो हमारा समाज है, जो विश्व है, वो जागृत हो।
जी। जी।
जब भी कोई अनर्थ की बात आती है तो ज्ञान की जब कमी होती है तो तभी होती है।
हम्म।
अगर ज्ञान का, ज्ञान जब भी आता है वो विद्या से आता है, आध्यात्मिकता से आता है, वो सामाजिक सुधारों सुधारों से आता है। ऋषियों मुनियों के जो लिखे हुए ग्रंथ हैं, जब उनका हम वाचन करते हैं और वाचन करने की बात में जब उन पे अमल करते हैं तो आदमी का मन सुधरता है, तन सुधरता है, मन में शुद्धता आती है, तन में शुद्धता आती है, तो ज्ञान का जो पौधा है वो लहलहाता है, ज्ञान का सूरज उदय होता है।
जी जी। जी जी जी। हम्म हम्म हम्म। जी जी। जी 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 जी।
तो उसी को रख करके मैंने ये माध्यम बना करके ये चिराग लिखा है मैंने।
हम्म। मेन चिराग ही क्यों? क्योंकि बहुत सारी ऐसी बातें और ये शब्द भी चिराग एक हिंदी शब्द नहीं है।
ये हिंदी शब्द नहीं है असल में।
जी।
चिराग जैसे कि एक बच्चा है, उसके कई नाम होते हैं।
हम्म।
आजकल जैसे इंग्लिश का चलन ज़्यादा है, बच्चे इंग्लिश मीडियम पढ़ते हैं, तो बच्चों के नाम लकी रखे जाते हैं, बबलू रखे जाते हैं।
हम्म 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 हम्म, जी। हम्म।
इसी तरह से जो चिराग है इसका नाम ये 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 अरबी भाषा से लिया गया जो शब्द है।
जी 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 जी।
तो चिराग को हम दिया भी बोलते हैं, बल्ब भी बोलते हैं, जो बल्ब एक अंग्रेजी शब्द है।
जी। जी। जी जी जी।
जैसे बच्चे के कई नाम होते हैं, हिंदी में बोलें तो हम दीवा बोल सकते हैं या दीपक बोल सकते हैं या दीप बोल सकते हैं।
हाँ। बिल्कुल बिल्कुल। हम्म जी।
तो इनके मैंने इनके कई नाम रख करके चिराग को मैंने 28 सिंबलों में, बिंबों में, मैंने उनकी तुलना में मैंने चिराग की तुलना की है, अलग अलग रूप से की है कि ये जो चिराग जैसे कि एक शिक्षक है, जैसे कृषक है, सैनिक है, वैज्ञानिक है, साहित्यकार है, अभिनेता है, अलग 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 विभाजन किए हैं।
अच्छा। अलग अलग हम्म। ओ। अलग अलग विभाजन किए हुए हैं इनके। Okay okay.
जैसे कि सूर्य एक चिराग है, अगर सूर्य ना हो तो ये दुनिया की उत्पत्ति की यहाँ बात नहीं कह सकते, कल्पना नहीं कर सकते।
जी। हम्म। जी जी। जी।
ऐसे चंद्रमा है, दिन को सूर्य रोशनी देता है, तो ये जो सूर्य है ये हमारा जीवन दाता है।
हम्म। हम्म।
दिन को सूर्य रोशनी देता है, उससे हमारे जितने कारोबार है सारे चलते हैं।
हम्म।
और रात को चंद्रमा एक चिराग रूप में आता है, और चंद्र और जो चंद्रमा है उसकी उपमा जो कवि लोग हैं उन सुंदरियों से की है, कई रूपों में की है उन।
हम्म। हम्म। क्या बात है, बहुत अच्छी बात है, बहुत अच्छी बात है। जी।
जब भी किसी सुंदरी की कल्पना करनी हो तो हम उसका चांद से मुखड़े की करते हैं।
जी।
तो उस वो भी मैंने एक चिराग रूप में डा, डाला है कि उसकी भी एक अपनी महत्ता है कि रात को वो चांदनी देता है।
हम्म। हम्म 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 हम्म।
इस तरह कृषक है।
जो किसान है वो खेतों में अपना खून पसीना एक करके फ़सल निकालता है। अगर कृषक किसान अगर मेहनत ना करे तो अनाज कैसे पका, समाज क्या खाएगा, आगे जो हमारी जीवनचर्या है वो कैसे चलेगी।
हम्म।
इसी तरह से हम आध्यात्मिक गुरुओं गुरुओं की बात करते हैं। आध्यात्मिक गुरु समाज में उस समय आते हैं जब देखते हैं कि हमारा समाज जो डगमगा रहा है, इसमें अनैतिक कार्य हो रहे हैं, धरती के ऊपर पाप का भार बढ़ रहा है, तो उस समय आकर के वो एक रास्ता दिखाते हैं।
हम्म। हाँ, हाँ, हाँ। जी, बिल्कुल, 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 बिल्कुल।
समाज सुधारक के रूप में वो ऐसा रास्ता दिखाते हैं जिस पे जो भटकी हुई रूहें हैं वो रास्ते पे आती हैं और ज्ञान की लौ जगाते हैं।
हम्म, हम्म, हम्म।
वो भी वो, वो, वो उन्हें भी हम चिराग कहेंगे।
हम्म। हम्म।
तो ऐसे एक शिक्षक है, शिक्षक बच्चों को शिक्षा देता है, वो समाज के लिए तैयार करता है, विश्व के लिए तैयार तक करता है, देश के लिए तैयार करता है। अगर शिक्षक ना हो तो उसे शिक्षक को हम गुरु की संज्ञा देते हैं।
हाँ।
तो गुरु शब्द जो है ये दो शब्दों से बना है, गु और रू। गु का अर्थ होता है अंधेरा और रू होता है अंधेरे को दूर करने वाला।
दूर करने वाला।
अंधेरे को दूर करने वाले को गुरु बोलते हैं। तो ऐसे ही मैंने आशा और प्रेरणा ली है।
हम्म। जी, जी।
आशा और प्रेरणा, अगर जीवन में आशा ही ना हो और अंदर से प्रेरणा ना हो तो हम कोई काम नहीं कर सकते।
हम्म। हम्म।
ये संसार चले ही नहीं। ये संसार जो है उत्साहित तरंगत जो है ये आशा और प्रेम से संचालित है।
क्या बात है, बहुत अच्छी बात है। आ, मैंने आपकी इस किताब में से दो चीज़ें कुछ ऐसी मेन ली है जिसमें है मन की बात और दूसरा है जन कल्याण की भावना से ओत प्रोत चिरागों का यशोगान।
हम्म। हम्म। हम्म।
इस ये दो चीज़ें क्या है? जहाँ तक मैं सच, सोचती हूँ कि इसको उपन्यास बोलते हैं, तो ये आपने क्या सोच के लिखा?
हम्म। देखिए, जो चिराग है, इतने चिराग हैं, ये समाज को एक गति देते हैं, समाज को एक नई उत्साह देते हैं, आशा देते हैं।
जी।
जैसे कि सूर्य का उदय होना,
हम्म।
ये हम ज्ञान की बात करते हैं, उससे हम ज्ञान से ज्ञान की तुलना करते हैं।
जी, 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 जी।
अंधेरे की बात करते हैं तो भटकाव की बात करते हैं, तूफान की बात करते हैं तो जीवन में उथल पुथल की बात करते हैं, तोते की बात करते हैं
हम्म, हम्म, हम्म। जी।
तो हम आत्मा की बात करते हैं, हंस की तुलना करते हैं तो वो हम ज्ञान की बात करते हैं।
हम्म। हम्म।
सो ये सब जो चीज़ें हैं, मैंने इन्हीं को मुख रख करके मैंने इन चिरागों की मैंने इनको पुंज एक बनाया है, एक ऐसा समूह बनाया है जो सारे विश्व के ऊपर के जो इकट्ठे होकर के ये अपने अपने टाइम के ऊपर आकर के जो अपना अपना कर्तव्य निभाते हैं।
जी।
और जो समाज है, जो देश है, जो विश्व है, इन्हीं के माध्यम से आगे चला है और विकसित हुआ है। यही मेरा एक
हुँ, तो मतलब आपने ये अपने चिराग में से ये दोनों लिए हुए हैं।
हाँ।
जी, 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 जी। कोई मेन मैसेज इसमें क्या सोच के आपने ये दोनों बातें इसमें लिखी? कोई उम, जो ख़ास आपके जीवन में आई हो, फिर आपने ये मन की बात क्या है आपके मन की बात?
मैंने, मेरे मन में ये था कि मैं, मेरे भांजे का एक लेटर आया मुझे नव वर्ष के ऊपर कि मामा जी आपको मैं एक चिराग मानता हूँ और आप जो कविताएँ लिखते हैं, जो उपन्यास लिखते हैं, वो ऐसे हों, वो जीवन के जो हमारा समाज है, जो हमारा देश है, जो हमारा विश्व है, उसको एक नई गति दे, नई आशा दे, नई प्रेरणा दे, एक ऐसा रह दे जो जो सबके लिए कल्याणकारी हो।
जी। जी। हुँ, हुँ, हुँ। ओह!
तो मेरे मन में कई दिन तक ये बात चलती रही कि मैं चिराग कैसे हो सकता हूँ।
हुँ।
और कविता जी, कविता का नाम ही असल में वो चीज़ है जो लयबद्धता है, और लयबद्ध जो भी चीज़ गाई जाती है, जो लिखी जाती है, उसमें एक आनंद मिलता है, और आनंद जो है वो वो ज़िंदगी का एक अंतिम लक्ष्य होता है।
जी, जी। जी, जी, जी। हुँ।
और सबसे जो बड़ा आनंद है वो आध्यात्मिक आनंद है, जो कभी खोने वाला नहीं है।
हुँ।
तो एक दिन मैंने दो तीन दिन बाद ये चलता रहा मेरे दिमाग में कि एक रिंग बनता है, एक भाव बनता है, वो मन के ऊपर छाता है, जैसे सावन के महीने में बादल चढ़ते हैं, अगर वो बरस जाएं तो ठीक है, नहीं तो आगे निकल जाते हैं।
जी, जी, बिल्कुल।
इसी तरह से जो poetry है, जो कविताएं हैं, जो शायरी है, वो एक तरह का सावन की घटाएं हैं। आदमी उनको लिख लेता है तो ठीक है, उतर जाती है, नहीं लिखे तो वो आगे बदली निकल जाती है।
तो उतर जाती हैं उतर जाती हैं। जी, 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 बिल्कुल।
तो एक दिन मैं दीप यात्रा को लेकर के बैठा तो बस दीप यात्रा शुरू हो गई।
हुँ। <chuckles> तो इसका मतलब आपने इन दोनों के बाद आपकी एक कविता जो इसकी चिराग में से पहली शुरू होती है, उसका नाम है दीप यात्रा।
हाँ, फिर मैंने सोचना किया कि इस दुनिया में कौन कौन चिराग हैं।
हुँ। हुँ।
जैसे जैसे मेरे दिमाग में आते गए मैं उन्हीं के ऊपर काम करता गया। सूर्य आया, चंद्रमा आया, शिक्षक आया, एक लक्ष्य आया कि लक्ष्य भी हमारे लिए एक चिराग है। जिस आदमी का कोई लक्ष्य नहीं है वो पहुंचेगा कहाँ?
हुँ। हुँ।
जीवन में उन लोगों ने ही सफलता पाई है या मुकाम पैदा किए हैं या दुनिया को राह दिखाया है जिन्होंने एक अपना एक लक्ष्य चुना है।
हुँ।
आदमी का एक लक्ष्य होना चाहिए।
जी, जी, जी।
तो मेरा एक लक्ष्य बन गया कि मैंने चिराग जो जितने प्रतीक हैं, जो बिंब हैं, मैंने उन इनके ऊपर कुछ काम करना।
हुँ।
तो मुझे ठाई ही जो मिले।
हुँ। मतलब छोटे से एक बच्चे ने आपको एक इतना बड़ा टाइटल दे दिया, जो उसको छूने के लिए आपने एक लक्ष्य साध लिया कि मेरा यही लक्ष्य है कि मुझे अब चिराग बनना ही है।
हाँ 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 लक्ष्य क्या? चिराग बनना है।
जी, जी, जी। मित्रों, कोई छोटा व्यक्ति भी, कोई छोटा हमारे आसपास में रहने वाला व्यक्ति भी हमारे जीवन को, लक्ष्य को आगे बढ़ाने के लिए बहुत मदद करता है। हम कहते हैं छोटे बच्चा कह रहा है उसको इग्नोर कर देते हैं। नहीं, छोटा बच्चा भी हमारे जीवन के लक्ष्य को आगे पहुंचाने में बहुत मदद करता है। अच्छा कवि जी, आपकी जो एक ये कविता है दीप यात्रा, इसमें आप मैंने पढ़े कुछ शब्द इतने डिफिकल्ट हैं जो आज दिन तक समझ में ही नहीं आए।
हम्म। हम्म।
अभी तक जो भी मैंने पढ़े, जैसे मैं कुछ शब्द सुनाती हूँ।
हम्म। हम्म।
चिराग दिया बल्लभ दीपक, तिमिर विनाशक तेरे नाम, बिन तेरे अंधकार रात को होता हर नगर हर गांव, युगों से मानव जाति संग प्रगाढ़ प्रगाढ़ है तेरा तेरे नाता रहा, कष्टों और विपत्तियों में तू मित्रता निभाता रहा। ये जो आपने प्रगाढ़ शब्द लिया, ये एक कठिन शब्द है, साथ ही साथ आपने तिमिर शब्द बोला, ये सब आपने इसमें क्या समझकर जोड़ा?
देखो, तिमर अंधेरा होता है, रोशनी का और अंधकार का आपस में बैर है।
जी। हम्म।
यहाँ चिराग जलता है, दीवा जलता है, दीपक जलता है, दीप जलता है, मोमबत्ती जलती है, वहाँ पे अंधेरा नहीं आ सकता।
हम्म।
जहाँ ज्ञान है
हम्म।
वहाँ पे अनैतिक कार्य नहीं हो सकता।
जी, बिल्कुल बिल्कुल।
जीवन तभी अंधकार में बनता है जहाँ पर ज्ञान का प्रकाश नहीं पहुँचता।
हम्म, क्या आप ये कुछ छंद लाइन हमें सुनाकर बताएं?
क्यों नहीं, क्यों नहीं, मैं गा के क्या आपको सुनाऊंगा मैं।
<laughs> जी जरूर, बिल्कुल।
चिराग दिया बल्ब दीपक तीव्र विनाशक तेरे नाम। चिराग दिया बल्ब दीपक तिमर विनाशक तेरे नाम। बिन तेरे अंधकार रात को होता हर नगर हर गांव। चिराग दिया बल्लभ दीपक तिमर विनाशक तेरे नाम। बिन तेरे अंधकार रात को होता हर नगर हर गांव। योगों से मानव जाति संग पर गाढ़ है तेरा नाता रहा।
जोगों से मानव जाति संग पर गाढ़ है तेरा नाता रहा। कष्टों और विपत्तियों में तू मित्रता निभाता रहा। कष्टों और विपत्तियों में तू मित्रता है निभाता रहा। चिराग दिया बल्ब दीपक।
ये इतनी अच्छी लाइनें मतलब क, कठिन शब्द लिखने के बाद भी उनको गाना, ये भी एक बहुत बड़ी बात होती है। लास्ट में आपने कहा तू मित्रता निभाता रहा, किसकी तरफ? दीपक।
देखिए, दीपक ज्ञान का भी एक माध्यम है, एक बिंब है
जी।
और ये ज्ञान का भी है। अध्यापक एक आध्यात्मिक गुरु, एक शिक्षक
हम्म।
बच्चों को जो बात कहता है, बच्चे जब उसके ऊपर अमल करते हैं तो ज्ञान का प्रकाश पैदा होता है।
हम्म।
एक नया समाज बनता है, एक अच्छा समाज बनता है, एक समाज सुधारने वाला समाज बनता है।
जी।
और ये जो दीपक है या बल्ब है, इनके नाम अलग-अलग समय आए तो अलग-अलग जो नाम बनते चले गए।
हम्म।
तो रोशनी का, ज्ञान का, दीपक का जैसे ही मानव जीवन में जरा सा चेतनता आई या जो जरा सा सभ्य बना, उसे थोड़ी समझ आनी शुरू हुई, तो उसने एक चिराग पैदा किया, एक रोशनी पैदा की।
हम्म।
पहले वो दीपे होते थे, वो, वो तेल डाल करके, धीरे धीरे वो गैसी आ गए, उसके बाद ये दूसरे बल्ब आ गए, अब तो और ही ज़्यादा लाइटें आ गई हैं, है ना।
हम्म, हम्म। जी, जी। जी, जी, जी। और ही ज़्यादा हो गई, मतलब ऊपर ही बढ़ता रहा है। जी।
तो ज्ञान की बात अगर हम से गुरु बाबा गुरु नानक देव जी की बात करते हैं
जी।
तो उन्होंने, उनके बहुत ज़्यादा शिष्य थे, उनमें हिंदू भी थे, मुस्लिम भी थे। तो बाबा जी से मुसलमानों ने पूछा कि बाबा जी, कि हिंदू बड़ा है या मुसलमान बड़ा है?
हम्म।
तो बाबा जी ने जवाब बड़ी सरलता से दिया, कहते जिसके अमल बड़े हैं वही आते।
वही बड़ा है। जी, बहुत अच्छा।
तो जिसे, जिसके पास ज्ञान है, असल ज्ञान है, वो समाज को वही आगे लेके जा सकता है, वही समाज को वो गति दे सकता है, वही समाज जिसे सही दिशा मिलती है वही आगे बढ़ता है, वही आगे तरक्की कर सकता है।
हम्म।
चौमुखी विकास वही कर सकता है। जिसके पास कोई सुधार देने वाला या दिशा देने वाला, दिशा निर्देश देने वाला ही अच्छा नहीं है, वो समाज नहीं बन सकता।
हम्म।
जैसे हम कह सकते हैं कि बाबा ने, ब्रह्मा बाबा जी ने एक ऐसे समाज की, एक ऐसी उनके मन में ईश्वरीय ज्ञान पैदा हुआ तो उन्होंने एक ऐसे ब्रह्मा कुमारी ईश्वरीय विश्वविद्यालय की एक महिलाओं के माध्यम से रचना की, जो आज विश्व को एक नई रोशनी, पवित्रता, ऐसा कोई सफीर नहीं है, ऐसी कोई दिशा नहीं है, ऐसा कोई कोना नहीं है, यहाँ बाबा का संदेश नहीं पहुँचा है पवित्रता का, सरल हृदयता का।
जी। हम्म। <laughs> जी। जी, जी, जी। जी, जी, जी। बिल्कुल, बिल्कुल।
और विश्व का नया परिवर्तन का जो उन्होंने एक नया भाव दिया, ये अपने आप में एक अचूक है, एक अभूतपूर्व है जो पहले किसी ने नहीं दिया, वो सर बाबा ने दिया।
हम्म। जी, जी। आप यहाँ पहली बार आए तो आपको यहाँ आकर कैसा लगा? मतलब जैसे आप पहली बार ब्रह्मा कुमारी का आपने ये ज्ञान लिया, उसके बारे में आप क्या कहना चाहेंगे?
असल में होता यह है, जो लिखारी होता है, मैं आम लोगों की तरह तो वो चलता फिरता भी है, किंतु उसकी जो दृष्टि होती है बड़ी पैनी होती है।
हम्म।
वो देखता है जो साहित्यकार है, जो कवि है, उसमें संवेदना की जो शक्ति होती है बहुत ज़्यादा होती है।
हम्म।
आप एक फूल को देखते हैं, आप एक पत्थर तोड़ने वाले को देखते हैं, उसकी दृष्टि में और कवि की दृष्टि में बड़ा फ़र्क होता है। जब मैं जहाँ आया तो मेरे भतीजा साहब अजीत पाल जी चलते थे इसमें, तो मुझे कहने लगे चाचा जी वहाँ जाना है। तो मैं शुरू से ही आध्यात्मिक मार्ग में चला हूँ, मैं थोड़ा योग वगैरह करता था मैं, तो मैं इसके साथ आया तो मैंने देखा कि यहाँ पे एक सरलता है, एक सहजता है, एक पवित्रता है, एक नैतिकता है, एक सिस्टम है।
जी, जी, जी।
यहाँ को लालच की बात नहीं है, ये नहीं है कोई ऐसे ऐसे करके जी किसी को बेवकूफ़ बना ले।
हम्म, बिल्कुल।
मुझे इसमें सबसे ज़्यादा जो अच्छी बात लगी वो सरलता है, वो सहजता है, वो पवित्रता है।
हम्म, हम्म, हम्म,
आदमी जब भी कोई हमारे गांव में कोई सन्यासी आता था, कोई साधक आता था, तो लोग उसके कहते कि एक सन्यासी है, उसके दर्शन करो, हमारे पुण्य बाग जो उसके दर्शन हो गए, हमारे कितने जो पाप है धुल जाएंगे।
हम्म। हम्म, हम्म, हम्म।
किंतु यहाँ करके मैंने देखा कि जितने जहाँ पे बाहर से भाई बहनें आती हैं, वो सारे ही संन्यासी हैं, वो सारे ही योगी हैं, वो सारे ही सरल स्वभाव के हैं।
<laughs> जी, बिल्कुल। बिल्कुल, बिल्कुल। हुँ।
तो मैंने जीत का धन्यवाद किया, जी जा तुमने अच्छा किया। ज्यों ज्यों मैं यहाँ पे आता रहा, मुझे अच्छा लगा, मैं बार बार आता रहा, देखता रहा कि मुझे कोई ऐसा कोना दिखाई दे जहाँ पे कुछ को गड़बड़ तो नहीं है।
हुँ।
नहीं, ऐसी कोई बात नहीं। चाहे वो बहनें हैं, चाहे वो भाई हैं, ये ये सरल हृदय है, यहाँ सरलता है।
<laughs> जी। हुँ।
आज हम विश्व में देखते हैं कि जो धर्मगुरु बने हैं, वो कहीं ना कहीं उनमें जब अनैतिकता है, यहाँ पाप पड़ रहा है, आज नहीं तो कल उनका जो पर्दा है वो फाश हो रहा है।
<laughs> जी, ज़रूर।
तो जब वो चीज़ सामने आती है तो मन को दुख भी होता है। और जो साधक उसमें पीछे चले हैं, उन्हें जब चोट पहुंचती है तो अंदर से उन्हें उन्हें एक दर्द पैदा होता है।
हुँ।
यहाँ आकर के जो भी आया, जिसने भी देखा, जिसने भी सुना, उसे लगा कि नहीं, मैं वो बार बार आया और बार बार कोशिश करता कि मैं हर बार जहाँ आऊँ और जितनी जल्दी हो सकता है मैं उतनी जल्दी बाबा के मैं द्वारे जाऊँ।
हुँ। यहाँ पर आओ, जी।
मैं
हुँ, जी, बहुत अच्छा।
आकर के जहाँ शांति मिलती है, सहजता मिलती है।
जी, जी, जी। जी, आगे चलते हैं। आपकी तो जीवन शैली ही ऐसी है, उसमें बहुत कुछ सीखने को मिलेगा भी और उम्मीद है कि मेरे दर्शक भी बहुत ध्यान से सुन रहे होंगे। आगे है, दुर्गम शिखर और कदार में ज़रूरत प्राचीरों ने मानी गई, तू जहाँ नहीं है भूतबास जगत जग में नीति मानी गई। राजा रंग के महल घरों का तू रात्रि में श्रृंगार है, तू रौनक है, तू शोभा है, तुझसे होती बहार है। अमा की काली रातों में तेरे सम्मुख सजे दरबार, विजय कामना में भूपों ने निर्णय लिए कई हजार।
देखिए, जिस घर में दीवा नहीं जलता वहाँ पे कहते हैं कि भूतों का वास हो जाता है,
जी। जी, बिल्कुल।
और जिस घर में दीवा जलता है रोज सुबह और शाम जलता है, लोग आरती करते हैं, धूप जलाते हैं, अगरबत्ती जलाते हैं,
हम्म, हम्म, हम्म। जी, जी, जी। हम्म, हम्म।
तो उस घर का वातावरण बदल जाता है।
हाँ, ये ऐसा अक्सर हमारे जो बुजुर्ग हैं वो भी ये सब बातें बोलते थे और उन्होंने जैसे जैसे किया भी, हमने देखा भी, तो ये बात सत्य भी कुछ देखने में भी आई है।
हाँ। हाँ। वो जैसे ही सूर्यास्त होता है वो दीवे जल जाते हैं, मंदिरों की घंटियाँ मंदिरों की घंटियाँ बजनी शुरू हो जाती हैं, आरती आनी शुरू हो जाती है।
हम्म। हम्म, हम्म। जी, जी, जी। जी, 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 जी।
तो ये जो चिराग है, ये एक तरह का ज्ञान का, एक आनंद का, एक ईश्वरीय, एक प्रेरणा का एक स्रोत है कि यहाँ दीपक है, वहाँ अंधेरा नहीं है।
हम्म। जी। क्या बात है, जी।
यहाँ देर, जहाँ दीपक नहीं है, यहाँ रोशनी नहीं है, वहाँ पे भूत वास करते हैं, वहाँ पे पवित्रता नहीं हो सकती, वहाँ पे ज्ञान उप, जहाँ ज्ञान ही नहीं है वहाँ पे अंधेरा होगा, जहाँ अंधेरा होगा वहाँ पे भटकन होगी।
हम्म। नहीं हो सकती। हम्म, हम्म। हम्म, हम्म, हम्म। जरूर, ये तो
तो ऐसे जो राजे और रानी हैं,
हम्म, हम्म।
वो जब भी निर्णय लेते तो दीपक जलता था, दीपक सुनता था उनकी बातें, किंतु बोल नहीं पाता था क्योंकि उसकी जुबान नहीं।
हम्म। जुबान नहीं है, क्या बात है। हम्म।
तो कैसे क्या नीति बनानी है, कैसे आज हमने जो हमारा रंग क्षेत्र रहा है उसमें क्या हमने हारा है, क्या जीता है, तो अगली जो रणनीति ऐसी बनाओ भाई जिसमें हम जीत सकें। कौन से योद्धा कल को हम भेजेंगे, जो हारे हैं वो क्यों हारे, जो जीतेंगे वो कैसे जीतेंगे हम।
हम्म। बिल्कुल।
ये सारे निर्णय, जो दीप है, जो बल्ब है, जो चिराग है, उसी की प्रेजेंस में, उसी की हाजिरी में, उसी की उपस्थिति में ये सारे हुए हैं।
हम्म। मतलब आपने चिराग को एक इंसान के जीवन के साथ जोड़ा हुआ है।
हाँ, वो वो उसका एक साथी है, एक विश्वास साथी है कि देख वो सब कुछ रहा है, नैतिक भी, अनैतिक भी, हारे हुए भी और पराजित भी और विजयी भी, किंतु बोला वो कुछ नहीं, किसी के बारे में उसने शिकायत नहीं की कि यहाँ ये है वो है।
मैं अगर हम्म। हम्म। हम्म।
वो सिर्फ एक तपस्या करना जानता है, साथ निभाना जानता है, एक बहुत ही विश्वस्त नौकर की तरह, एक विश्वस्त साथी की तरह, एक विश्वस्त मित्र की तरह, किंतु उसने उसमें दखलांदाजी कोई नहीं की।
हम्म। हाँ।
जी मेरे कहने का भाव।
जी, आगे है। अ, क्या खोया क्या पाया, मैं किस नीति से लड़ना है, योद्धा कौन रहेंगे भारी, कैसे सम्रांगण बढ़ना है, हुरलास रण विजय का, दीप तू नाती आँखों देखा, दुखी राजे वीरों के हारे, क्षण क्षण हाथ मलते देखा।
देखिए महाभारत का युद्ध तो सब जानते हैं कि महाभारत का युद्ध हुआ
हम्म।
तो उस समय पांडवों की तरफ से भगवान कृष्ण थे और कौरवों की तरफ बड़े बड़े वीर थे, भीष्म पितामह जैसे, द्रोणाचार्य थे, कृपाचार्य थे।
हम्म, हम्म, हम्म,
तो जब अभिमन्यु को पांडवों ने, अभिमन्यु को जब कौरवों ने एक छल से मारा, एक नीति होती थी कि सूर्य अस्त के बाद कोई किसी के ऊपर शस्त्र अस्त्र नहीं चलाएगा और एक यो योद्धा है वो एक योद्धा से ही लड़ेगा।
हम्म, हम्म, हम्म।
जब अभिमन्यु ने चक्रव्यूह में आकर के उनकी उनकी जो सेनाएँ हैं मार काट करनी शुरू की, त्राही माम त्राही माम हुआ, तो उन उनको ये ऐसा डर पैदा हो गया कि ये तो ना, ये तो एक ही दिन में युद्ध खत्म कर देगा।
हम्म। जी।
सो उस समय उन्होंने अनीति का रास्ता लिया।
हम्म।
सात जो महारथी थे, जैसे दुर्योधन तो उसमें था ही, उसमें उसमें कर्ण भी था और दूसरे भी थे, सबने मिलकर सात जो महारथी थे, जब उन्होंने उसको मारा तो भगवान ने सोचा अच्छा कोई बात नहीं, तुम्हें इसका सबक सिखाएंगे।
हम्म।
और आखिर में भगवान ने फिर अपनी नीति को बदला,
<laughs> जी, जी, जी। बिल्कुल, बिल्कुल, बिल्कुल।
फिर हम ऐसे नहीं ऐसे ही जीतेंगे।
हाँ, मतलब हम्म, बिल्कुल।
फिर उन्होंने जब वो चल सकते हैं इस रास्ते पर तो हम भी हम भी
हम भी जा सकते हैं बिल्कुल। मतलब सत्यता के लिए हमें कहीं ना कहीं अगर हमारे अपोजिट कोई गलत चल रहा है तो सत्यता की राह के लिए हमें भी
हाँ, सत्यता के लिए। हाँ। हाँ, हमें भी वो वो, वो नीति अपनानी पड़ती है हाँ।
वो नीति अपनी पर। आ, राज यशपाल जी, आप ने हमारे इस प्रोग्राम में आए और आपकी ये जो चिराग जो किताब है उसमें से दीप यात्रा में से अभी आपकी ये आ, बहुत अच्छी, अभी तो आधी अधूरी हुई है, अगले कड़ी में हम इसको पूरा करेंगे। आप हमारे इस कार्यक्रम में आए, आपका बहुत बहुत धन्यवाद।
बहुत बहुत शुक्रिया, धन्यवाद।
मित्रों, हमने यशपाल जी की चिराग बुक किताब में से दीप यात्रा, साथ ही साथ मन की बात भी उनकी समझने की कोशिश की। मैं समझती हूँ बहुत सी कविताएं मैंने पढ़ी और बहुत सी कविताओं को मैंने समझा भी, साथ में शेरो शायरी मुझे भी आती है लेकिन इतना नहीं। लेकिन ये जो मैं अभी किताब के बारे में बात कर रही हूँ, इसमें बहुत सारी ऐसी बातें हैं जो हमारे जीवन को साथ लेके चलती है। अभी ये किताब की जो दीप यात्रा है ये अभी थोड़ी आधी बाकी है, अगले एपिसोड में हम इसको पूरा करने की कोशिश करेंगे। मिलते हैं अगली कड़ी में, तब तक के लिए दीजिए इजाज़त। नमस्कार, ओम शांति।
नमस्कार, ओम।